बारत और इंग्लेंड के वीच खेला जा रहा चिन्नाई में दूसरा टेस्ट माच का दूसरा दिन बेहद इंटरस्टिंग रहा आपको बता दें कि बारत ये टीम पहले तो 329 रनों पर ओल आउट हुई जिसके जवाब में बल्ले बाजी करने उतरी इंग्लिश टीम पूरे तरीके से बैक फूट पर चली गए आज अश्विन का पंजा कुछ ऐसा चला कि आज अंग्रेजी टीम पूरे तरीके से बिखरती पहले टेस्ट मैच में शांदार बल्ले बाजी करने वाली इंग्लिश टीम को इस टेस्ट मैच में क्या हुआ ये किसी ने नहीं सोचा था दरसल आपको बता दें कि भारत की पहली पारी 300 पर 6 थी पहले दिन और उसके बाद जब दूसरे दिन का खेल शुरू हुआ तो भार शांदार प्रदर्शन किया दरसल आपको बता दें कि पहली ओवर की तीसरी ही गेंद पर रोरी बर्न्स का विकेट चटका कर इशान शर्मा ने भारत को पहला ब्रेक्ट्रू दिला दिया और इसके बाद डॉम सिवली का विकेट अश्विन ने आठवे ओवर में दिला दिय इसके पहले लंच से ठीक पहले डैन लॉरेंस का विकेट लेकर अश्विन ने चौथा जटका अंग्रेजों को दे दिया इसके बाद दूसरे सेशन में बले बाजी करने उतरी इंग्लिश टीम को समलने की जरूरत थी लेकिन बें स्टोक्स का विकेट चटका गए यहाँ प इसके बाद इंग्लिश की टीम समर्ल नहीं पाई क्योंकि यहाँ पर ओली पोप का विकेट गिरते ही ताश के पत्तों की तरह फिर टेल को आउट किया भारती गेंद बाज होने आपको बता दें कि ओली पोप के आउट होने के बाद बैन फोक्स अच्छी बलेबाजी कर रह इसके बाद जैक लीच कुछ खास कबाल नहीं कर पाया इशान शर्मा ने रिशप पंत के हाँ तो उन्हें कैच आउट कराया बड़ी बात यह रही कि स्टूर्ट ब्रॉड जो की अच्छी बलेबाजी कर सकते थे उनके रूप में इंगलिन का आखरी विकेट गिरा और इसक इसके बाद हम यह कह सकते हैं कि फिलाल भारती टीम कमांडिंग पोजिशन पर है भारत को 249 रनों की लीड पूरे तरीके से मिली हुई है वहीं आज अगर भारत की गिंदबाजी की बात की जाए तो इंगलेंड की पहली पारी को समेटने में सभी गिंदबाजों का योगद जिसकी बदालत भारती टीम ने अंग्रेजों को बैक फूट पर ठकेल दिया और टिम इंडिया पूरे तरीके से कमांडिंग पोजिशन पर आ गई जवाब में बल्ले बाजी करने उतरी रोहिच शर्मा और शुबमन की जोड़ी ने 42 रन जोड़ दिये थे पहले विकेट के फिलाल बनाई हुई है अब देखना होगा कि यहां पर भारती टीम किस तरीके से इस मैच को खेलती है क्योंकि तीसरे दिन बहुत जादा इंपोर्टेंट चीज़े होने वाली है भारती टीम अगर एक अच्छी लीड या फिर पूरा तीसरे दिन खेल जाती है तो एक बात इंडिया ने अच्छा प्रदर्शन किया है को मिलाकर अंग्रेजों को पूरे तरीके से दबोच कर रखा हुआ है भारती टीम ने तो हम यह कह सकते है कि टीम इंडिया फिलाल एक अच्छी पोजीशन पर है कमांडिंग पोजीशन पर है एंपी न्यूज रूम की हुआ है